हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल Cook With Khushika में। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बिल्कुल बेकरी स्टाइल tutti frutti से बनने वाली बहुत ही सॉफ्ट और स्पॉन्जी केक की रेसिपी। इसे हम बहुत ही सिंपल और इजी तरीके से बनाएँगे। तो चलिए फटाफट आज की रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जाके सब्सक्राइब कर दे और साथ ही बेल आइकॉन भी प्रेस ज़रूर कर दे, जिससे कि मैं जो भी रेसिपी अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए फटाफट रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। इस केक को बनाने के लिए सबसे पहले हमें जो ingredients चाहिए वो है दही। दही मैंने यहाँ एक कप लिया है, अगर वेट से मापे तो ये सौ ग्राम दही है और यहाँ पे दही हमें फ्रेश दही लेना है, ज़्यादा खट्टी दही आप यूज़ ना करें। फिर मैं इसमें ऐड करूँगी आधा कप ऑयल। मैं यहाँ पे रिफाइंड ऑयल ले रही हूँ, लेकिन इसमें आप सरसों का तेल ना डालें, आप इसकी जगह बटर भी डाल सकते हैं। फिर मैं इसमें डालूँगी एक कप चीनी। चीनी और दही का मात्रा बराबर रखें, एक कप दही के लिए एक कप ही चीनी डालें। अब इन सारी चीज़ों को एक मिक्सिंग बाउल में डाल के हमें अच्छी तरीके से मिक्स करते हुए चला लेना है। इन सारी चीज़ों को हमें तब तक मिक्स करना है जब तक चीनी अच्छी तरीके से दही में घुल ना जाए और ऑयल अच्छी तरीके से दही में मिक्स ना हो जाए। और ये देखिए, ये दही का मिक्सचर हमारा रेडी हो गया। इसी मिक्सचर में हम डालेंगे maida. maida मैंने यहाँ एक कप लिया है, अगर इसे वेट से नापे तो 200 ग्राम maida है। इसी maida में हमें डालना है एक बड़ा चम्मच baking powder, आधी छोटी चम्मच नमक। नमक ज़रूर डालें, ये नमक मीठा को बैलेंस करता है और ये केक में बहुत अच्छा टेस्ट लाता है। अब इन सारी चीज़ों को डालने के बाद हमें अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। ये देखिए, आप जब भी केक बनाने के लिए maida लें तो मैदे को ज़रूर पहले से ही छान लें। मैंने पहले से ही छान लिया था, उसके बाद लिया। और आप देख सकते हैं मैंने इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लिया। उसके बाद भी ये बैटर थोड़ा गाढ़ा है तो मैं इसमें थोड़ा दूध और डालूँगी। दूध को हमें ज़्यादा नहीं डालना है, बस थोड़ा सा डालना है, लगभग चार से पाँच टेबलस्पून। दूध डालने के बाद हमें इसे अच्छी तरीके से चलाते हुए मिक्स कर लेना है। इसे अच्छे से मिक्स करें, इसके अंदर बिल्कुल भी गांठ या लम्स ना रहे। ये बैटर अभी भी थोड़ा गाढ़ा है तो मैं इसमें तीन से चार चम्मच और दूध डालूँगी। लगभग मैंने यहाँ आधा कप दूध डाला है। फिर मैं इसमें डालूँगी वनीला एसेंस आधी छोटी चम्मच। इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है तो आप इसे ज़रूर डालें। फिर वनीला एसेंस डालने के बाद हमें एक बार और अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है इस बैटर को। ये देखिए, और आप देख सकते हैं केक का बैटर हमारा बन के यहाँ रेडी हो गया है। ये कितना ज़्यादा स्मूथ है और ये लिक्विड भी ज़्यादा नहीं है और ज़्यादा थिक भी नहीं है। इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, बिल्कुल हमें ऐसे ही चाहिए। इसी बैटर में मैं डालूँगी तीन बड़े चम्मच tutti frutti. मैंने इसे बाज़ार से लिया था, आप चाहे तो ऑनलाइन भी इसे ले सकते हैं, ये ऑनलाइन भी अवेलेबल है।
tutti frutti डालने के बाद बैटर को एक बार और अच्छी तरीके से चलाते हुए मिक्स कर लेना है, जिससे कि tutti frutti बैटर में अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए। ये देखिए, बिल्कुल ऐसे ही करना है। फिर हमें इसमें डालना है आधी छोटी चम्मच baking soda. आप इसकी जगह इनो भी ऐड कर सकते हैं। इसे डालने के बाद एक बार और अच्छी तरीके से हमें मिक्स कर लेना है बैटर को। जब भी आप सोडा डालें तो बैटर को ज़्यादा ना मिक्स करें, बस उसे हल्का हल्का चलाते हुए मिक्स कर लेना है। ये देखिए, केक का बैटर बन के रेडी हो गया है। तो चलते अब हम उसके नेक्स्ट प्रोसेस की ओर। उसके लिए मैंने यहाँ लिया है एक केक बनाने वाली केक टिन, जिसमें मैंने लगा दिया है पहले से एक बटर पेपर। आप कोई सी भी केक टिन इसमें यूज़ कर सकते हैं, राउंड शेप वाली या फिर स्क्वायर शेप वाली। मैंने यहाँ ब्रेड बनाने वाली ये केक टिन लिया है। सारे बैटर को हमें इस केक टिन में इस तरह डाल देना है, ये देखिए। फिर हमें इसे अच्छे से मिक्स कर देना है एक बार और इस तरह डैप डैप कर दें हाथों से, जिससे कि अच्छे से लेबल में आ जाए। अब इसके ऊपर हम डालेंगे थोड़े से tutti frutti. ये देखिए, अच्छे से इसे चारों तरफ स्प्रेड कर दे सारे tutti frutti को। ये दिखने में भी अच्छे लगेंगे और ये खाने में भी अच्छे लगेंगे। और यहाँ पे हमारे tutti frutti ऊपर से मैंने डाल दिया है और ये रेडी है बेक करने के लिए। तो मैं आज इसे अवन में बेक करूँगी। उसके लिए अवन को मैंने पहले से ही पाँच मिनट के लिए प्री हीट पे रख दिया था गर्म होने के लिए 180 डिग्री सेल्सियस पे। और ये अच्छी तरीके से जब गर्म हो जाए तभी हम इसमें डालेंगे केक। इस केक को हमें 180 डिग्री सेल्सियस पर 30 से 35 मिनट के लिए बेक होने के लिए रख देना है। 35 मिनट बाद हम देखेंगे कि केक हमारा बेक हुआ कि नहीं। और ये देखिए, अवन हमारा यहाँ बंद हो गया है। तो चलिए अब हम केक को निकाल के देखते हैं। और ये देखिए, केक को मैंने अवन से निकाल दिया है और ये दिखने में कितना खूबसूरत लग रहा है और ये बेक होके रेडी भी हो गया है। तो चलिए अब हम इसे चेक करते हैं ये अच्छे से बेक हुआ है कि नहीं। उसके लिए हम एक चाकू से केक के अंदर इस तरह डिप करेंगे। अगर ये केक गीला निकलेगा तो यानी आपका केक अभी भी कच्चा है, पर मेरा नाइफ यहाँ सूखा है तो केक हमारा अच्छे तरीके से बेक हो गया है। तो चलिए अब हम इस केक को एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले हमें इसे अच्छे से ठंडा करना होगा। मैं यहाँ इसे 10 से 15 मिनट ठंडा कर लिया है। उसके बाद एक प्लेट में इस तरह केक को निकाल देना है। जब ये ठंडा हो जाएगा तो केक बहुत ही इजीली निकल जाएगा। ये देखिए, केक के दूसरे साइड में मैं आपको दिखाऊंगी। उसके लिए सबसे पहले बटर पेपर इस तरह निकाल दिया और ये देखिए केक का कलर बहुत ही अच्छा आया है दोनों साइड। अब केक को हमें एक साइड अच्छे से इसे पलट लेना है। बस इसे हल्के हाथों से उठाते हुए इस तरह पलट ले। ये देखिए, और ये केक बहुत ही अच्छा लग रहा लग रहा है ना, बिल्कुल बेकरी स्टाइल। मैं यहाँ पर आपको केक कट करके भी दिखाऊंगी और ये अंदर से भी बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और स्पॉन्जी है। ये देखिए, तो ये है ना बहुत ही सिंपल और इजी सी केक की रेसिपी। इसे बड़ों के साथ साथ बच्चे सभी कोई खाना बहुत पसंद करेंगे। आप भी इसे घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ भी इस रेसिपी को ज़रूर शेयर करें।
मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन ज़रूर क्लिक करें और कैसी लगी ये रेसिपी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और प्लीज़ मेरे चैनल Cook With Khushika को ज़रूर सब्सक्राइब करें और भी ऐसे नए नए रेसिपी देखने के लिए बेल आइकॉन प्रेस ज़रूर करें।